Hello everyone, today we are starting our lecture number 1 of this unit, that is unit number 3 we are started. Okay, तो ये यूनिट 3 का हमारा फर्स्ट लेक्चर है, जिसका नाम है photoelectricity, X-Ray and laser. ये यूनिट का नाम है एंड हमारा फर्स्ट लेक्चर है which is based on the photoelectric effect, Planck's hypothesis, photon देखेंगे हम लोग यहाँ पे, concept of photon and its properties, photon की क्या प्रॉपर्टीज़ है, क्या कैरेक्टरिस्टिक, वो सब आज इसके लेक्चर में हम लोग स्टडी करेंगे। Okay, now proceed to our first slide. तो देखो क्या है, मेन चीज़ है Photoelectric Effect. इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि ये एक्चुअल में होता क्या है। तो इसमें दो तरह के वर्ड है। देखो ये इसमें एक फर्स्ट वर्ड दिखा है photo, photo means light, okay, and जो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है यहाँ पे बिठाया इलेक्ट्रिक बताया गया, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक मतलब क्या, इलेक्ट्रिक एनर्जी। तो मतलब यहाँ पे एक है लाइट और एक इलेक्ट्रिक एनर्जी, ओके। तो इसमें क्या होता है, बेसिकली लाइट एनर्जी का कन्वर्जन हम इलेक्ट्रिक एनर्जी में करते हैं, ओके। ये चीज phenomena actually, that means light is converted into electric energy, okay. वो इफेक्ट यहाँ पे हम स्टडी करने वाले हैं, ओके। <clears throat> तो फर्स्ट पॉइंट देखो यहाँ पे क्या लिखा है, it is found that certain metals like magnesium, zinc, lithium when expose to ultraviolet light emit the electrons. तो अल्ट्रावायलेट लाइट, ओके, लाइट की एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की वेवलेंथ की जो लाइट रहती है उसे अल्ट्रावायलेट लाइट बोलते हैं। तो ये लाइट एक्चुअल में क्या है, जब हम इमिट करेंगे किसी पर्टिकुलर मेटल्स में, कौन से कौन से मेटल्स है, मैग्नीशियम हो गया, जिंक हो गया, लिथियम हो गया, ऐसे मेटल्स पे जब हम लाइट एक्सपोज करेंगे, ओके, उस पर हम इमिट करेंगे, तभी क्या होने वाला है एक्चुअली इलेक्ट्रॉन्स, जो मेटल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, मेटल कोई भी मेटल कोई भी बॉडी है वो उसमें इलेक्ट्रॉन्स होते ही है, ओके। तो क्या होगा, जैसे ही ये लाइट देखो यहाँ पे इमिट हो रही है, ओके, उसके बाद क्या होगा, इधर से सब इलेक्ट्रॉन्स वहाँ पे इमिट होना स्टार्ट हो जाएंगे, ओके, ये चीज़ होगी यहाँ पे, इलेक्ट्रॉन्स ऐसे ही ऐसे इमिट हो जाएंगे, ओके, यहाँ पे दिखाया गया, और ये बहुत सडनली होगा, ओके, सडनली होगा ये सब चीज़ें। और देखो क्या है, इसी चीज़ को एक्चुअली Photoelectric Effect भी बोला जाता है। तो इसमें और एक चीज़ है, देखो पॉइंट नंबर 2 क्या है, देखो सम अल्कली मेटल्स, मतलब कुछ अल्कली मेटल्स है जिसे हम सोडियम बोलते हैं, पोटेशियम बोलते हैं, are sensitive to even visible light. तो अल्कली मेटल्स क्या रहते हैं, ओके, पीरियोडिक टेबल आपको मालूम होगा, उसमें जो वो फर्स्ट ग्रुप एलिमेंट रहते हैं उनको हम अल्कली मेटल्स बोलते हैं, ओके। तो ये मेटल्स कौन से कौन से होते हैं, सोडियम होता है उसमें, पोटेशियम होता है, ओके। तो ये विजिबल लाइट को बहुत सेंसिटिव होते हैं, ओके। विजिबल लाइट मतलब जो लाइट हम देख सकते हैं उसे विजिबल लाइट बोला जाता है, okay. <clears throat> So when ordinary visible light falls on alkali metals electrons emitted. मतलब यहाँ पे और एक चीज़ बताएगी कि जब ऑर्डिनरी लाइट है वो जब मेटल पे गिरेगी, ओके, उस पर एक्सपोज किया जाएगा, तभी एक्चुअल में क्या होगा, वहाँ से इलेक्ट्रॉन्स इमिट होना स्टार्ट हो जाएंगे, ओके। नॉर्मली नहीं होगा, किसी भी मेटल पे नहीं होगा, ओके। अल्कली मेटल से हमें यूज़ करने पड़ेंगे, वो चीज़ यहाँ पे बताई गई है, ओके।
Then next देखते हैं, देखो क्या और एक पॉइंट है, when light of suitable frequency, means frequency या फिर वेवलेंथ वर्ड यूज़ करेंगे तो भी चलेगा, ओके, क्योंकि फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ दोनों का इन्वर्स प्रोपोर्शन है, ओके ना, दोनों एक दूसरे के रिलेटेड है। सो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की लाइट या फिर पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट, ओके, एक सुटेबल फ्रीक्वेंसी या वेवलेंथ की लाइट जब हम इंसिडेंट करेंगे किसी metallic surface, is incident on a metallic surface, okay, so electrons are emitted from the metal surface. तो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन्स इमिट हो जाएँगे, जैसे यहाँ पे दिया है देखो, ऐसे लाइट गिरती है, ये इलेक्ट्रॉन्स बाहर जा रहे हैं, ओके, यहाँ पे भी वही इशू हो गया है, इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल रहे हैं, ओके। मेटल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं वो इलेक्ट्रॉन्स वहाँ से इमिट हो रहे हैं, जो बाहर निकलते हैं ना इलेक्ट्रॉन्स, उसी को बोला जाता है इमिट होना, ओके, उसका। So electrons are emitted from the metal surface. As the effect takes place under the influence of light, वो लाइट को ही फोटो वर्ड यूज़ किया जाता है, ओके, देखो लाइट को ही फोटो वर्ड यूज़ किया है। तो क्या बोला गया है कि हम देख सकते हैं कि ये जो इफेक्ट एक्चुअली हो रहा है वो किसके वजह से हो रहा है, इन्फ्लुएंस ऑफ लाइट, लाइट की वजह से हो रहा है, मीन्स फोटो, ओके, लाइट की वजह से हो रहा है, इसलिए इसे क्या बोला जाता है, <clears throat> it is called as photoelectric effect, okay, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, हम दे रहे हैं फोटो, मीन्स हम लाइट दे रहे हैं और वो इमिट क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स इमिट कर रहा है, ओके, तो इसलिए हम इसका नाम कैसा बनाया, Photoelectric Effect बनाया गया, okay. And the emitted electrons, अभी जो इलेक्ट्रॉन्स इमिट हो गए ये प्रोसेस के बाद, उस इलेक्ट्रॉन्स को भी कुछ अलग नाम दिया गया, ओके, उस इलेक्ट्रॉन्स को नाम क्या दिया गया, photo electrons, okay, photo electrons ऐसा नाम दिया गया उनको, ओके। और इसमें बेसिकली क्या देखो, इसमें एक फिनोमिना मेन चीज़ क्या हो रही है कि जो हमारा लाइट एनर्जी है, मीन्स फोटो, जो हमें लाइट यहाँ पे इमिट किया, okay, it is converted into electrical energy, वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्जन उसका हो गया, ओके, ये चीज़ बेसिकली चीज़ हमें यहाँ पे देखने को मिलती है, ओके। इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कैसे हो गया, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे इमिट हो गए ना, ओके। फिर इसके बाद आगे हम कुछ ना कुछ डिटेक्ट करने के लिए कुछ ना सेंसर्स वगैरह रखेंगे, वो डिटेक्ट कर लेंगे कि कितने अमाउंट में एक्चुअल में इलेक्ट्रॉन्स वहाँ पे जनरेट हो गए, ओके, और इलेक्ट्रॉन्स के मोशन की वजह से करंट एक्चुअल में हमें दिखेगा, ओके, वहाँ पे वो चीज़ होगी। नेक्स्ट देखो क्या है, for most of the metals the photoelectric effect is observed when ultraviolet light falls on them. मतलब बहुत सारे जो मेटल्स रहते हैं वहाँ पे Photoelectric Effect कब हमें देखने मिलता है, जब भी अल्ट्रावायलेट लाइट उनके ऊपर हम एक्सपोज करते हैं, ओके ना। However, for alkali metals like sodium, potassium, okay, Na and K मतलब सोडियम और पोटेशियम, ओके, ऐसे मेटल्स जो है the effect is observed even with visible light, but ऐसे मेटल्स में वो विजिबल लाइट में भी इफेक्ट दिखता है, ओके। बाकी के मेटल्स जो है मैग्नीशियम, जिंक, लिथियम, उसमें वो अल्ट्रावायलेट लाइट, बट जो सोडियम और पोटेशियम है वो विजिबल लाइट में भी ऐसा इफेक्ट दिखाते हैं, ओके। विजिबल लाइट मतलब हमारी डे टू डे जो लाइट हम ऑब्जर्व कर सकते हैं वो लाइट, ओके।
The photoelectric effect was detected by Hertz. Okay, ये जो Photoelectric Effect है ये किसने किया था? साइंटिस्ट का नाम है हर्ट्ज इन 1887। ओके, तो ये याद रखो, ठीक है ना, ये कहीं भी पूछा जा सकता है कि किसने डिस्कवर किया था ये फर्स्ट टाइम, ओके, किसने डिटेक्ट किया था, तो ये हर्ट्ज ने किया था। ओके, हेनरी हर्ट्ज नाम रहता है, एंड इन 1887 में किया था ये। ओके, तो डायग्रामेटिकली भी मैंने यहाँ पे शो किया गया है। ओके, तो थोड़ा आपको यहाँ पे फील आएगा, पता चल जाएगा कि किस तरह से एक्चुअली वर्क करता है Photoelectric Effect-Introduction. इसको डिटेल में हम आगे देखेंगे। ओके, पहले इसका कुछ, अ, थ्योरेटिकल पार्ट भी हम देखेंगे कि यहाँ पे पहुँचने के लिए साइंटिस्ट ने क्या-क्या किस तरह के थ्योरीज वहाँ पे यूज़ किए। ओके, सो आगे देखते हैं। सो देखो यहाँ पे और एक चीज़ है, देखो ब्लैक बॉडी रेडिएशन है। ओके, ये चीज़ पढ़ेंगे। एक्चुअली मेरा टॉपिक आगे का दूसरा है, बस उसके पहले हमें ब्लैक बॉडी रेडिएशन भी समझना पड़ेगा। तो ब्लैक बॉडी चीज़ क्या रहती है? तो एक एक्चुअली एक हाइपोथेटिकल चीज़ है, मतलब इमेजिनरी ऐसे एक कंसेप्ट है। ओके, कि कोई भी अगर बॉडी है, कोई भी ऑब्जेक्ट है जो एक्चुअल में सारे रेडिएशन उसके ऊपर कुछ भी अगर लाइट वगैरह कुछ भी डालो हम, ओके, उस पर कोई भी लाइट अगर हम इमिट करें तो वो एक्चुअली उस पर हम एक्सपोज करने के बाद वो एब्जॉर्ब कर लेगा। ओके, एब्जॉर्ब कर लेगा और कुछ भी रिफ्लेक्ट नहीं करेगा वो। ओके, ओके, ऐसे, ऐसी बॉडी को बोला जाता है ब्लैक बॉडी। ओके, और उसके अंदर से कुछ अलग ही टाइप के अगर रेडिएशंस निकलेंगे, रेडिएशन मतलब लाइट, रेडिएशन भी लाइट ही रहता है बट अलग टाइप के, ओके, तो वो अगर निकलेंगे उसमें से तो हम बोल सकते हैं उसको ब्लैक बॉडी रेडिएशन। ओके, और ये पॉसिबल है किसी भी चीज़ को, किसी भी मेटल को हम ब्लैक बॉडी रेडिएशन उससे निकाल सकते हैं। ओके, कैसे होगा देखो, ये glowing red hot black body radiation is the name given to electromagnetic radiation emitted by heated object. मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर हम हीट करें, बहुत ज़्यादा उसको गर्म किया जाए, तो उसका कलर चेंज होते रहते हैं। कलर चेंज होता है मतलब क्या होता है, उसके अंदर से रेडिएशन निकल रहे हैं। जैसे यहाँ पे बर्नर से गर्म किया जा रहा है इसको ऑब्जेक्ट को, फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद उसका ऐसा रेडिश कलर हो रहा है, फिर बाद में फिर ऐसा वाइट और ब्लूइश टाइप भी हो, हो जाता है अगर ज़्यादा और गर्म करते रहते हो आप, ओके, वैसे टाइप में। ओके, तो ये एक्चुअली कैसा होता है, हमें कलर अलग अलग क्यों दिख रहे हैं, क्योंकि उसके अंदर से रेडिएशन निकल रही है। और रेडिएशन कहाँ जाते हैं, हमारे जो आईज रहता है वहाँ पे वो रिफ्लेक्ट होके वो रेडिएशन हमें दिखेंगे वापस। ओके, और जो रिफ्लेक्टेड रेडिएशंस होंगे वही एक्चुअली हमें दिखते हैं कलर के फॉर्म में। ओके, इसलिए हमें वो कलर वो दिखते हैं। और उसमें भी कैसे रहता है कि सारी तरह की वेवलेंथ तो एक्चुअल में लिमिट हो रही है, बट जो मैक्सिमम वेवलेंथ होती है वही हमें खाली दिखती है, इसलिए हमें बस वही कलर दिखेगा जिसकी वेवलेंथ मैक्सिमम होगी। ओके, वो चीज़ है। Gases give off black body radiation, तो सॉलिड, सॉलिड और डेंस गैसेज जो रहते हैं वो ब्लैक बॉडी रेडिएशन वहाँ पे गिव ऑफ करते हैं। Then thermal radiation spectrum range, तो थर्मल रेडिएशन का जो स्पेक्ट्रम का रेंज वो भी है point one two hundred millimetre का रेंज है। Then it include some ultraviolet radiation, उसके अंदर थोड़ा सा अल्ट्रावायलेट रेडिएशन भी आ रहता है। ओके, And all visible and infrared radiation भी रहते हैं। ओके, तो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन भी रहेगा और इंफ्रारेड रेडिएशन, ओके, वो भी रहेगा, दोनों तरह के रेडिएशंस इसमें इंक्लूडेड है। ओके, तो यही चीज़ है ब्लैक बॉडी रेडिएशन। तो ब्लैक बॉडी बेसिकली इतना याद रखो कि वो सारे रेडिएशंस एब्जॉर्ब, सारे कोई भी उसके ऊपर लाइट डालो तो एब्जॉर्ब कर देगी और कुछ तरह की वो रेडिएशंस खुद से बाहर भी निकालती है। ओके, तो उस रेडिएशंस को बोला जाता है ब्लैक बॉडी रेडिएशन बोला जाता है। तो यही चीज़ है। अभी आगे हम लोग क्या देखने वाले कि साइंटिस्ट ने फिर क्या किया कि रेडिएशंस को बढ़ाते रहे बढ़ाते रहे, मतलब अलग-अलग टेम्परेचर पे उस पर स्टडी किया। तो अलग-अलग टेम्परेचर पे उन्होंने देखा कि रेडिएशंस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे थे। ओके, जो फिर उसका ग्राफ प्लॉट किया। ओके, वो ग्राफ हम स्टडी करेंगे। ओके, अभी तो आगे देखते हैं। देखो ये ब्लैक बॉडी रेडिएशन ग्राफ, तो क्या होगा, ये ब्लैक बॉडी को बहुत ज़्यादा गर्म करते गए। ओके, मतलब उसका टेम्परेचर हाई किया। देखो पहले थ्री थाउजेंड, फिर फोर थाउजेंड, फिर फाइव थाउजेंड, और जैसे जैसे वो ग्राफ जैसे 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 उसको हीट करते गए, ओके, फिर उसका ग्राफ बनाया। As the temperature increases the peak wavelength emitted by the black body decreases. Okay, जो पीक वेवलेंथ था जैसे जैसे हमने ये किया तो वो क्या था, देखो आगे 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 ऊपर बढ़ते गया। ओके, लेकिन वो बाद में फिर यहाँ पे तो कांस्टेंट जैसा ही दिखाया। ओके, पूरी तरह से जीरो नहीं हो रहा है, रेडिएशन तो निकल ही रहे हैं। ओके, पूरी तरह से जीरो नहीं हो रहे। ओके, बट यहाँ पे देखो विजिबल रेंज में रेडिएशन सबसे ज़्यादा है। यहाँ पे रेडिएशन ज़्यादा है क्योंकि हमें कलर भी वहाँ से ही मिल रहा है ना। ओके, वही रहता है, जो मैक्सिमम वेवलेंथ रहती है वही उसका ही कलर हमें दिखता है। <clears throat> बट जो क्लासिकल थ्योरी थी उसने जो एक्चुअली हमें बताया था वो ऐसा दिया था उसने। ओके, इसमें इसका मीनिंग क्या है एक्चुअल में कि वेवलेंथ अगर कम होगी तो रेडिएशन सबसे ज़्यादा होगा और वेवलेंथ जैसे बढ़ेगी वैसे वैसे रेडिएशन कम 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 होते जाएंगे। बट एक्चुअल हमें जो ग्राफ मिला वो तो दूसरा ही था। देखो पहले कम था लेकिन बाद में फिर विजिबल रेंज में एकदम से रेडिएशन बढ़े, फिर कम कम होते गए, फिर वापस फिर ऐसा। ओके, जैसे नीचे नीचे पीक आते गया। ओके, ऐसा है। So as the temperature increases the total energy emitted increases because the total area under the curve increases. Okay, तो ये भी था। The curve gets infinitely close to the X axis but never touches it. Okay, तो मतलब देखो ये एक्स एक्सिस के नीचे नीचे आया है ये कर्व, लेकिन उसको टच नहीं कर रहा है, मतलब रेडिएशन पूरी तरह से ख़त्म नहीं हो रहे। ओके, यहाँ पर रेडिएशन है पर ख़त्म नहीं हो रही। और जो क्लासिकल थ्योरी हमें जो दी गई थी, ओके, उसने हमें ये दिया गया था, okay, theoretical value. Okay, but ये एक्चुअली जो ग्राफ है प्रैक्टिकली जो हमने देखा तो वो उसके साथ मैच नहीं कर रहा है, तो फिर हमें अभी चेंज करना पड़ेगा। तो इसके लिए क्या किया, फिर एक और आया, ओके, और एक साइंटिस्ट है, ओके, मैक्स प्लैंक, ओके, उसने फिर अभी खुद का एक और एक हाइपोथेसिस दी। ओके, वो चीज़ भी हम आगे स्टडी करेंगे, पहले इसको समझ लो। ओके, यहाँ पे देखो थ्री हंड्रेड केल्विन के लिए कितना कम करवा रहा है। ओके, मतलब मैक्सिमम पीक बहुत कम है, और फोर थाउजेंड के लिए भी और कम है, और फाइव थाउजेंड के लिए उससे भी कम, उससे भी फोर थाउजेंड के लिए उससे थोड़ा ज़्यादा है, फाइव थाउजेंड के लिए उससे भी ज़्यादा हो गया। ओके, ऐसे ऐसे बढ़ते जा रहा है। ओके, अलग अलग वेवलेंथ के लिए। <clears throat> तो यही चीज़ है ब्लैक बॉडी रेडिएशन के लिए। हमें ये इस तरह के अलग अलग टाइप के ग्राफ्स हमें यहाँ पे स्टडी करने मिल रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं। तो देखो क्या हुआ, अभी इस पे अगर ये चीज़ थी, फिर ब्लैक बॉडी रेडिएशन का जो क्लासिकल थ्योरी का बताया वो फेल हो गया। तो फिर प्लैंक नाम का एक साइंटिस्ट आया, मैक्स प्लैंक, ओके, उसने फिर एक क्वांटम लेवल का एक थ्योरी, थ्योरी अब उसने दिया, उसे प्लैंक्स हाइपोथेसिस बोलते हैं। हाइपोथेसिस मतलब ऐसी चीज़ की जिसको उन्होंने एक्सपेरिमेंटली नहीं किया है, बट उसको बता दिया और उसके वजह से सारे रिजल्ट करेक्ट आ रहे। उस चीज़ को साइंस के लैंग्वेज में उसे हाइपोथेसिस बोला जाता है, ओके। तो प्लैंक्स ने वैसे ही किया। तो यहाँ पे लिखा है देखो, Planck propose the quantum theory for explanation of energy distribution in a black body radiation. Black body radiation इसलिए मैंने पढ़ा है क्योंकि यहाँ पे ब्लैक बॉडी रेडिएशन का नाम आता था, तो वो आपको चीज़ें पता चले, इसलिए मैंने पहले ब्लैक बॉडी रेडिएशन पढ़ाया, फिर यहाँ पे आया। तो उसके लिए क्वांटम थ्योरी का एक्सप्लेनेशन उसने प्लैंक्स ने दिया। तो वो चीज़ क्या है वो अभी हम देखेंगे, Planck's quantum theory. According to this theory, मतलब जो प्लैंक्स ने जो दिया क्वांटम थ्योरी, उस थ्योरी के अकॉर्डिंग, ओके, क्या है, according to this theory energy is not emitted and absorb continuously. मतलब एनर्जी जो है वो कंटिन्यूसली इमिट हो रही है या फिर कंटिन्यूसली एब्जॉर्ब हो रही, ऐसा नहीं है, okay. But in a discrete means intermittent units, discrete मतलब क्या, फिक्स यूनिट, ओके, और packets, bundle. These energy packets are called as photons और क्वांटा, ओके। तो वो चीज़ यहाँ पे वो चीज़ बताई उसने कि जो एनर्जी है एक्चुअली जो इमिट हो रही है या फिर एब्जॉर्ब हो रही है, तो कंटिन्यूसली एब्जॉर्ब और इमिट नहीं हो रही है, वो एक पर्टिकुलर डिस्क्रीट मतलब क्या है, एक फिक्स्ड यूनिट के साथ, ओके, एक, एक पैकेट्स के फॉर्म में, मतलब बंडल्स के फॉर्म में वो एक्चुअली वहाँ पे इमिट या फिर एब्जॉर्ब ऐसे हो रही है, ओके। These energy packets, और इस एनर्जी पैकेट्स को भी उसने एक पर्टिकुलर नाम भी दिया, ओके, उसके तरफ से एक उसको नॉमेनक्लेचर किया गया। तो so these energy packets are called as photons, photons बोला गया या फिर क्वांटा बोला गया। तो यहाँ से ये वर्ड बना फोटॉन्स, ओके। उसको पहले क्वांटा भी वर्ड यूज़ करते थे, या फिर और इस फोटॉन्स, इस क्वांटास का बहुत सारा ग्रुप रहेगा तो उसको हम क्या क्वांटास जो रहते हैं, ओके, क्वांटम भी बोला जाता था, ओके, वो चीज़ थी। So the photons are electrically neutral and travel with speed of light. तो जो फोटॉन्स है तो क्या जो सिंगल रहेगा वो क्वांटम रहेगा और इसको जो है वो क्वांटा बोला जाता है पैकेट्स को, okay. The photons are electrically neutral. तो ये जो फोटॉन्स थे वो क्या था, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल थे, मतलब उस पर किसी भी तरह का चार्ज नहीं था, मतलब वो ना पॉजिटिव चार्ज है ना निगेटिव चार्ज है, किसी तरह का उस पर चार्ज नहीं है, वो पूरा न्यूट्रल है। मतलब इलेक्ट्रॉन्स को हम निगेटिव चार्ज बोलते हैं एंड प्रोटॉन्स को पॉजिटिव चार्ज होता है, ओके। बट फोटॉन्स जो है, फोटॉन्स लाइट के पार्टिकल है, ओके, तो उसमें किसी भी तरह का किस चार्ज नहीं है, ओके, वो पूरी तरह से न्यूट्रल है।
And travel with speed of light, और वो स्पीड ऑफ लाइट से ट्रैवल कर रहा है, मतलब लाइट की जो स्पीड है उस स्पीड से वो एक्चुअली ट्रैवल कर रहा है। That is radiation is considered as a shower of photons. उसे एक वर्ड दिया गया है, अच्छा सा वर्ड है, देखो इसको बोला जाता है shower of photons. Shower of photons की बोलते हैं, मतलब लाइट एक्चुअली क्या है, फोटॉन्स का एक बड़ा सा ग्रुप है, बड़ा सा शॉवर है ऐसा, ओके, लाइट ऐसे जा रहा है। तो इसको एक विजुअलाइजेशन के लिए मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया। देखो ये शॉवर ऑफ फोटॉन्स ऐसा बोला जाता है, ओके, मतलब यहाँ पे सब फोटॉन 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 है, देखो ये इसकी एक पर्टिकुलर एनर्जी भी है, ओके, ये सब है, ओके। तो इस तरह से उसको वही नाम दिया गया शॉवर ऑफ फोटॉन्स, ओके, ये चीज़ है शॉवर ऑफ फोटॉन्स। और अभी देखो क्या है, if nu is the frequency of light, means photon की जो फ्रीक्वेंसी है उसे न्यू से हम ये, ये, ये डिनोट करते हैं न्यू, ओके, ये जो सिंबल है इसको बोला जाता है nu, okay. And the energy E associated with the photon is directly proportional to nu, और जो एनर्जी है वो इस न्यू के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, okay. E equal to constant into nu, तो ई जो है वो न्यू के साथ कांस्टेंट के साथ मल्टीप्लाई है, ओके। अभी क्या कि हमने प्रोपोर्शनलिटी साइन निकालना है तो कांस्टेंट देना पड़ेगा, तो जो कांस्टेंट दिया गया है यहाँ पे एच दिया गया है, E equal to H nu, तो एच जो कांस्टेंट है उसको अगर ये प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी है तो उसको नाम भी प्लैंक्स ने खुद का ही दे दिया, तो वो नाम क्या दिया, where H equal to Planck's constant, नाम दिया प्लैंक्स कांस्टेंट और उसकी एक पर्टिकुलर वैल्यू भी दे दी, और वो वैल्यू कितनी होगी, ई अपॉन न्यू हो जाएगा। ई मतलब हमारा एनर्जी रहता है, एनर्जी मतलब जूल रहता है, और न्यू मतलब क्या रहता है, फ्रीक्वेंसी रहता है, फ्रीक्वेंसी मतलब क्या रहता है, टाइम का इन्वर्स रहता है, मतलब वन बाई टी हो जाएगा, तो वो टी ऊपर जाएगा, मतलब वो कितना सेकंड हो गया, मतलब जूल सेकंड, वैसा ही इसका यूनिट बन जाता है, ओके, प्लैंक्स कांस्टेंट। तो ये चीज़ हो गई यहाँ पे, मतलब यहाँ पे हमें एक्चुअली पता चल गया कि प्लैंक्स कांस्टेंट की एक वैल्यू, उसने एक पर्टिकुलर वैल्यू दे दी, ये कांस्टेंट वैल्यू दे दी उसकी, ठीक है ना, प्लैंक्स कांस्टेंट की, और ये मतलब कैलकुलेटेड वैल्यू है six point six three into ten to the power minus thirty four joule second, okay, ये याद रखो, ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्या है, according to this theory energy is always emitted और absorbed in integral multiple of H nu. मतलब क्या है, जो एनर्जी हमें लाइट के साथ जो इमिट करेगी उसकी वैल्यू हमेशा ऐसी रहेगी, इक्वल टू एच न्यू, और वो integral multiple of H nu रहेगा। मतलब एनर्जी जो पहला रहेगा उसका एन एच न्यू, फिर उसका twice N H, twice H nu, okay, ऐसा रहेगा, ओके। मीन्स क्या रहेगा, energy is always emitted और absorbed in integral multiple of H nu and not in fraction of H nu. Means क्या होगा, इससे हम पता लगा सकते हैं, अगर first N equal to one रखा तो इसकी वैल्यू क्या बनेगी, H nu, N equal to two रखेंगे तो इसका वैल्यू बनेगा टू एच न्यू, थ्री रखेंगे तो उसका वैल्यू बनेगा, अ, थ्री एच न्यू। मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे, डिस्क्रीट वैल्यू है, बीच की वैल्यू नहीं आ रही, कोई भी, कोई भी one point two, two point five ऐसे वैल्यू नहीं आ रहा है, सब ऐसा डिस्क्रीट वैल्यू है, एक फिक्स वैल्यू है कि वही वैल्यूज आएंगी बस ऐसा।
तो ये इसीलिए इसको बोला जाता है क्वांटाइज्ड। ओके, क्वांटाइज्ड मतलब क्या, स्पेसिफिक वैल्यूज, एक फिक्स वैल्यू जो रहती है उसी को एक्चुअली बोला जाता है क्वांटाइज्ड। ओके, तो ये प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी ने हमें वो एक्चुअली बताया कि ये जो लाइट जो जा रही है, हमारे ट्रैवल कर रही है, ओके, तो ये लाइट में जो फोटॉन्स है, ओके, वो फोटॉन्स मतलब उसकी जो एनर्जी है वो एक्चुअली क्या है, डिस्क्रीट है। ओके, उसी को क्वांटाइज्ड एनर्जी है, मतलब स्पेसिफिक एनर्जी है, ऐसा कंटिन्यूस फॉर्म में एनर्जी नहीं है। ओके, <clears throat> सो नाउ अभी क्या करेंगे हम आगे और देखेंगे कि फोटॉन्स के अभी हम एक्चुअली कंसेप्ट देखेंगे, उसका, उसका कुछ फॉर्मूला, कैसे कैसे फॉर्मूला इसके फॉर्म होते हैं वो भी इसमें देख लेंगे। ओके, तो देखो और एक चीज़ है, concept of photon and energy of photon. तो यहाँ पे हमें फोटॉन की कंसेप्ट देखनी है। देखो क्या है, तो पहला पॉइंट ही देख लेते हैं डायरेक्ट। ओके, फोटॉन ये तो मालूम पड़ गया हमें कि उस पर कोई चार्ज नहीं है। अभी देखते हैं, देखो radiation of light energy is in discrete packets called quanta और फोटॉन। मतलब जो रेडिएशन हो रही है लाइट एनर्जी के, ओके, वो एक्चुअली डिस्क्रीट पैकेट्स में हो रही है। ओके, जिसी को हम क्वांटा बोलते हैं या फिर फोटॉन बोलते हैं। ये हमें मैक्स प्लैंक्स ने बताया था, हमने अब भी स्टडी किया है जस्ट नाउ। ओके, वो चीज़ हमें मालूम है। अकॉर्डिंग टू प्लैंक्स थ्योरी, अभी प्लैंक्स थ्योरी के अकॉर्डिंग हमने देखा कि the quantum of light wave of frequency nu has the energy. मतलब जो लाइट है उसकी एक पर्टिकुलर एनर्जी है, वो एनर्जी कितनी रहेगी, हर एक क्वांटा की एक एनर्जी रहेगी, E equal to H nu. और क्वांटा किसे बोलेंगे, ये हर एक चीज़, हर एक पार्टिकल को यहाँ पे फोटॉन जो है हर एक वो पैकेट के फॉर्म में देखो ऐसा रहेगा, तो हर एक को हम क्या बोलेंगे, क्वांटा बोलेंगे। और हर एक की एनर्जी देखो E equal to H F लिखा है यहाँ पे, एफ मतलब फ्रीक्वेंसी लिखा है, लेकिन हमारा न्यू मतलब भी फ्रीक्वेंसी है। ओके, सेम चीज़ है। ओके, तो वो है फोटॉन की एनर्जी ये होगी E equal to H nu, ये याद रखो, ठीक है। Then वहाँ पे जो एच की वैल्यू है, एच मतलब वहाँ पे क्या था हमारा, प्लैंक्स कांस्टेंट था। प्लैंक्स कांस्टेंट की एक पर्टिकुलर वैल्यू भी थी वहाँ पे, और वो वैल्यू कितनी थी, six point six three into ten to the power minus thirty four joule second, ये वैल्यू थी प्लैंक्स कांस्टेंट। ओके, जिसको अभी इलेक्ट्रॉन वोल्ट के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। ओके, इलेक्ट्रॉन वोल्ट के फॉर्म में अगर हम वैल्यू लिखे तो four point one four into ten to power minus fifteen electron volt second ऐसा होगा। ओके, ये चीज़ होगी। इलेक्ट्रॉन वोल्ट में करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, सिर्फ उसको, अ, इलेक्ट्रॉन जो है वैल्यू है one point six into ten to power minus nineteen, उससे सिर्फ मल्टीप्लाई कर दो। ओके, उससे भी मिल जाएगी वो वैल्यू। और अगर वो है, ओके, डायरेक्ट वैल्यू आप याद रख लो, ठीक है। मोस्टली आपको ये वैल्यू याद रखनी पड़ेगी, यही पूछी जाती है मोस्टली, ये मोस्टली नहीं पूछा जाता इतना ज़्यादा। ये नेक्स्ट क्या है देखो, thus light wave has a minimum energy. जो लाइट वेव है उसकी एनर्जी भी मिनिमम है।
वो कितनी है, एच न्यू है। And if it has a more energy, अगर light more energy, the energy of light wave is integral multiple of h nu. अगर वो एनर्जी ज़्यादा भी होगी तो भी वो integral multiple of h nu रहेगी, मतलब एन एच न्यू हमने देखा ना वो, मतलब वो ऐसा कोई भी वैल्यू नहीं रहेगा continuous value, okay, discrete value रहेगा, मतलब फिक्स्ड वैल्यू रहेगी उसकी। ओके, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। Einstein propose that when light falls on a metal, metal किसी भी मेटल पे अगर लाइट गिरती है, एनर्जी जो है उसकी h nu of photon, okay, जो एनर्जी है is absorb by the atom, तो वो एटम से एब्जॉर्ब की जाती है। That is the energy is transferred from light to atom. Okay, इसका मीनिंग क्या है कि जो एनर्जी है वो एक्चुअली ट्रांसफ़र हो रही है लाइट से एटम की तरफ। Okay, this is called as absorption of energy. और इसी एनर्जी को हम क्या बोलते हैं कि जो एनर्जी है वो एब्जॉर्ब हो रही है, एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी भी इसी को बोला जाता है। When light of frequency nu is emitted by an atom, अभी ये जो लाइट है, फ्रीक्वेंसी है जो एक्चुअली लाइट की, जब वो एटम से इमिट की जाती है, and energy h nu is transferred from atom to light. Okay, जो एनर्जी है एच न्यू अमाउंट की, वो एटम से लाइट की तरफ वहाँ पे ट्रांसफ़र किया जाता है, और जो इमिशन हो रहा है that is emission event, okay, photon, वहाँ पे हमें फोटॉन मिलता है। ओके, <clears throat> मतलब क्या होता है, जो ये फ्रीक्वेंसी है वो एटम से अगर हम इमिट किया जाता है, ओके, तो एनर्जी जो है वो ट्रांसफ़र होती है atoms to light, okay, that is emission में। ओके, तो इमिशन जो हो रहा है उसी तभी हमें फोटॉन्स मिलते हैं। यहाँ पे दिखाया है, देखो कैसे इमिट कर दे तो हमें फोटॉन्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। फोटॉन्स मतलब लाइट दिखती है हमें। The photon absorption and photon emission takes place, तो वहाँ पे फोटॉन एब्जॉर्प्शन और इमिशन वहाँ पे एक्चुअल ऑकर होता है। ओके, it takes place. तो यही चीज़ है, देखो ये फ्लैश लाइट के फॉर्म में मैंने यहाँ पे शो किया गया है। नाउ नेक्स्ट और एक चीज़ है, देखो यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ देखते हैं एक बार फोटॉन्स की क्या क्या रहती है। तो एक देखो क्या है, द एग्जिस्टेंस ऑफ फोटॉन, तो फोटॉन का एग्जिस्टेंस कैसा है वो पहले देखते हैं। देखो the fact और स्टेट ऑफ एग्जिस्टिंग, ओके, मतलब वो एक्चुअल एग्जिस्ट करते हैं। ओके, ये the photon is indivisible entity. Indivisible entity का मीनिंग क्या है, वो ऐसा पार्ट है, ओके, यूनिवर्स का कि जिसको हम एक्चुअली डिवाइड नहीं कर सकते उसको, ओके, उसको तोड़ के हम ऐसे नहीं देख सकते कि उसके अंदर क्या है। ओके, फोटॉन इंडिविजिबल एंटिटी उसको बोला जाता है। The existence of photon is same as existence of electron, मतलब जो फोटॉन का एग्जिस्टेंस ऐसा ही है जैसा इलेक्ट्रॉन का एग्जिस्टेंस है। Okay, Then second जो प्रॉपर्टी जो है वो क्या बता रही है, non electrical nature of photon, मतलब फोटॉन में किसी भी तरह का इलेक्ट्रिकल नेचर नहीं है वो बता रहा है। Okay, means photons are electrically neutral, मतलब उसमें न्यूट्रल है, मतलब उसमें कोई भी चार्ज नहीं है, निगेटिव नहीं है, पॉजिटिव नहीं है, कुछ चार्ज नहीं है। Okay, that is photons can not be deflected by electric field, वो इलेक्ट्रिक फील्ड से डिफ्लेक्ट हो, हो ही नहीं सकते क्योंकि उसमें चार्ज ही नहीं है किसी तरह का। नेक्स्ट क्या है, non magnetic nature of photon, मतलब फोटॉन में का कोई किसी भी तरह का मैग्नेटिक नेचर भी नहीं है। ओके, इसका मीनिंग क्या है, photons can not be deflected by magnetic field, मतलब मैग्नेटिक फील्ड से भी वो डिफ्लेक्ट नहीं हो सकते। ओके, ये भी चीज़ है यहाँ पे। Then photons travel with speed of light, speed of light से भी फोटॉन ट्रैवल होते हैं। फोटॉन्स do not ionise, ये भी चीज़ है। ओके, वो स्पीड ऑफ लाइट से ट्रैवल होते हैं। Then वो आयोनाइज नहीं हो सकते। आयोनाइजेशन प्रोसेस मतलब क्या रहता है कि वो अलग-अलग आयंस में डिवाइड होना। ओके, मतलब अगर कोई भी हमें कंसिडर करूँ, अगर कंपाउंड कंसिडर करूँ तो उसमें पॉजिटिव निगेटिव दो तरह के आयंस वो कंबाइन होकर बनता है। ओके, तो उस तरह से हम फोटॉन्स को अलग-अलग नहीं कर सकते, आयोनाइज फॉर्म में नहीं ला सकते उसको। ओके, वो चीज़ नहीं हो सकते यहाँ पे पॉसिबल। नेक्स्ट क्या है, mass and momentum of photon. तो जो फोटॉन का जो मास है और उसका मोमेंटम है वो यहाँ पे देखते हैं, उसका फॉर्मूला देखते हैं। तो पहला mass and energy are equivalent. Okay, हमें ये मालूम है मास और एनर्जी इक्विवेलेंट है। Einstein's theory of relativity, Einstein की जो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी थी उसने वहाँ पे दिया था हमें। ओके, तो हम ये थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी का कंसेप्ट यहाँ पे नहीं स्टडी करेंगे क्योंकि ये बहुत डीप कंसेप्ट है, क्वांटम का कॉन्सेप्ट है, हमें यहाँ पे उसकी ज़रूरत सिर्फ फॉर्मूला हमें देखना है, बाकी कुछ ज़रूरत नहीं। ओके, तो mass of photon is given by, तो यहाँ पे मास ऑफ फोटॉन जो है तो कैसे होगा देखो, तो वहाँ पे जो आइंस्टाइन्स इक्वेशन था वो क्या था, E equal to M C square. ये बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। ओके, इसने वर्ल्ड में बहुत सारे चेंजेस लाए। ओके, ये इक्वेशन यूज़ करके। ओके, इसमें एक्चुअली क्या बताया कि मास एनर्जी के इक्विवेलेंस है। ओके, ये actually mass energy equivalent equation बोलते हैं इसको। M equal to E by C square. Okay, तो इससे ही बना M equal to E by C square बना कि ई की वैल्यू हमें मालूम है एच न्यू, तो एच न्यू यहाँ पे पुट कर दी। ओके, तो एच न्यू, अब न्यू का भी फॉर्मूला था। Okay, nu equal to one by lambda, okay, C by lambda था न्यू इक्वल टू, तो सी से सी कैंसिल हो गया और H by C lambda. Okay, M equal to H by C lambda ऐसा फॉर्मूला बन गया है। ओके, वहाँ पे एम क्या है हमारा, मास ऑफ फोटॉन है, सी है स्पीड ऑफ लाइट, जो लैम्बडा है वो वेवलेंथ ऑफ रेडिएशन है, जो रेडिएशन निकलेगी उसकी वेवलेंथ है। Then ई है वो क्या है, एनर्जी ऑफ फोटॉन है, और जो न्यू है वो क्या है यहाँ पे फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशन है, रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी, और जो एच है वो क्या है, प्लैंक्स कांस्टेंट है। ओके, And the momentum of photon is given by, अभी जो Photon का मोमेंटम है वो कैसे होगा, देखो मोमेंटम का बेसिक फॉर्मूला कौन सा रहता है, मास इंटू वेलोसिटी। ये सब फॉर्मूले हमने स्टडी किए हुए हैं, ओके, लास्ट सेम में। मास इंटू वेलोसिटी मोमेंटम का फॉर्मूला है। तो अभी इसको वेलोसिटी के फॉर्म में हम कैसे लिखे, mass into velocity of light consider किया है तो हमने सी लिख दिया इक्वल टू, अब मास का हमारे पास फॉर्मूला है वो देखो क्या है, हम सेकंड फार्मूला यूज़ करेंगे ये H nu by C square. तो H nu by C square यहाँ पे पुट कर दिया, यहाँ पे सी है, सी से सी कैंसिल हो जाएगा, एक नीचे बचेगा एच न्यू बाई सी बचेगा यहाँ पे, और फिर इसे हम लिख सकते हैं एच बाई सी लैम्बडा हो जाएगा, क्योंकि न्यू की वैल्यू क्या बनती है सी बाई लैम्बडा, तो सी से सी कैंसिल हो जाएगा और एच बाई लैम्बडा यहाँ पे बन जाएगा। ओके, मोमेंटम हमारा बनेगा एच बाई लैम्बडा। ओके, ये चीज़ एक्चुअली यहाँ पे फॉर्म होगी। <coughs> तो ये Photon के, अ, मास और एनर्जी का जो हमने मास एंड एनर्जी का पहले देखा, उससे हम फिर मोमेंटम भी फाइंड कर लिया हमने। ओके, ये चीज़ थी। ओके, now अभी क्या, ये आपको पता चल गया कि इसके कुछ कौन से कौन से प्रॉपर्टीज़ है, वो एक्चुअली आप याद याद रखो कि इनविजिबल, इंडिविजिबल एंटिटी है, वो न्यूट्रल है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ओके, और डिफ्लेक्ट नहीं होती इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड से, ये भी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके फॉर्मूलेज कैसे कैसे फॉर्म हो रहे हैं वो पहले देख लो आप, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ठीक है, यहाँ पे हर एक चीज़ का। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। अभी ना कुछ क्वेश्चन बैंक के क्वेश्चन देखते हैं किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आज के जो लेक्चर में हमने जो कुछ टॉपिक पढ़ा है ना उस पर क्वेश्चन किस तरह के पूछे जा सकते हैं वो भी देख लेते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन बैंक के क्वेश्चन कैसे रहेंगे, when light of suitable frequency is incident on a metallic surface then electrons are emitted from the metal surface, this effect is known as. तो देखो क्या है, जो लाइट अगर इमिट हो रही है उसके बाद इलेक्ट्रॉन्स अगर इमिट होते हैं तुरंत से, लाइट हम अगर एक्सपोज करते हैं किसी मेटल सरफेस पे और एकदम से इलेक्ट्रॉन्स इमिट हो रहे हैं तो उस इफेक्ट को क्या बोला जाता है। तो आज हमने स्टडी किया हुआ है thermo electric effect, photo electric effect, heating effect of electric current या फिर सीबेक इफेक्ट। तो इसे बेसिकली हम बोलते हैं Photoelectric Effect. ओके, हमने स्टडी किया हुआ है। सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं, देखो according to Planck's theory energy is not emitted and absorb continuously but in discrete intermittent okay units और पैकेट्स बंडल। ओके, पैकेट्स बोलते हैं या फिर बंडल बोलते हैं। These energy packets are called. तो जो प्लैंक्स ने जो हमें बताई प्लैंक्स थ्योरी, वो उसके अकॉर्डिंगली क्या हो सकता है, वो जो पैकेट्स होंगे एनर्जी पैकेट्स, उन्हें क्या बोला जाता है। तो इलेक्ट्रॉन से, प्रोटॉन से, Photon से या फिर न्यूट्रॉन से, तो उसे बोला जाता है फोटॉन्स या फिर क्वांटा बोला जाता है, ठीक है ना। ये एक्चुअली इसका बेसिकली आंसर है। ओके, फोटॉन्स जो है उसे क्वांटा भी बोला जाता है, और वो आर इलेक्ट्रिकली कैसे हो जाते हैं, वो उन पे पॉजिटिव चार्ज भी नहीं होता है, निगेटिव चार्ज भी नहीं होता है, तो बेसिकली कौन सा चार्ज रहता है, तो वो रहता है न्यूट्रल बोलेंगे उसे, ठीक है। कोई चार्ज नहीं होना मतलब न्यूट्रल चार्ज होना, ठीक है। Photons travel with a speed, okay, तो जो फोटॉन्स है वो किस स्पीड से ट्रैवल करते हैं, speed of sound, light, less than sound, less than light, okay. तो एक्चुअली जो फोटॉन्स है उसी को तो हम उसके जब ग्रुप बनता है तब उसी को तो हम पूरा ये बोलते हैं, लाइट बोलते हैं, और उससे ही तो स्पीड ऑफ लाइट बोला जाता है। तो इसलिए फोटॉन्स हम ट्राई हम बोल सकते हैं कि travel with a speed of light, ऐसा बोल सकते हैं, okay. Energy E associated with photons is given by, तो जो एनर्जी है ई, ओके, जो फोटॉन्स के साथ एसोसिएटेड है वो कैसा रहेगा, ओके, ई इक्वल टू तो H by nu, H equal to E V, E H plus V, तो ये तीनों भी रॉन्ग है, ओके। एक ही फॉर्मूला सही है, वो है E equal to H nu, okay, ये आंसर आएगा इसका। नेक्स्ट देखते हैं, the value of H that is Planck's constant have value, तो जो प्लैंक्स कांस्टेंट है उसकी वैल्यू एक्चुअली क्या रहेगी, ओके, जो मेन वैल्यू जो हमने देखी थी वो की थी six point six three into ten to the power minus thirty four था, प्लस थर्टी फोर नहीं था, माइनस थर्टी फोर था, तो ये आंसर आ जाएगा that is joule second, okay, ये चीज़ रही। Photon is, तो फोटॉन कैसे रहेगा, photon is indivisible entity, divisible entity, electrically positive, electrically negative, तो वो फोटॉन जो है एक्चुअली कैसे रहेगी, इंडिविजिबल एंटिटी, मतलब किसी भी तरह से उसको डिवाइड, डिवाइड नहीं कर सकते हम, उसको तोड़ नहीं सकते, उसको अंदर नहीं देख सकते कि उसके अंदर क्या है, ओके, डिवाइड कर ही नहीं सकते, तो इसलिए उसे बोला जाता है इनडिविजिबल एंटिटी, ओके, फोटॉन्स को हम इनडिविजिबल एंटिटी भी इसलिए बोलते हैं। नेक्स्ट क्या है देखो, एट्थ क्वेश्चन, फोटॉन्स। अभी देखो ऑप्शन में क्या क्या है, डिफ्लेक्टेड बाय इलेक्ट्रिक फील्ड, तो हमने देखा है कि वो इलेक्ट्रिक फील्ड पे उस पर कुछ इफेक्ट नहीं होता है, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड से तो वो डिफ्लेक्ट नहीं होते फोटॉन्स क्योंकि उसमें चार्ज ही नहीं है, okay. Then deflect by magnetic field, और मैग्नेटिक फील्ड में भी वो डिफ्लेक्ट नहीं होते, ओके, तो ऑप्शन ए और बी तो नहीं हो सकता। एंड नेक्स्ट देखो डी ऑप्शन एक बार देखते हैं, तो वो क्या है, आयोनाइज है, तो हमने देखा था कि फोटॉन्स आयोनाइज नहीं हो सकते, ओके, मीन्स आयंस के फॉर्म में उसको हम सेपरेट नहीं कर सकते फोटॉन्स को, वो भी चीज़ है। केमिस्ट्री में आप देखोगे आयोनाइजेशन प्रोसेस तो आपको पता चल जाएगा कि आयोनाइजेशन कैसा रहता है, अलग-अलग आयंस में उसको, अ, सेपरेट किया जाता है, बट वो आयोनाइज भी नहीं कर सकते हम, do not ionise.
Then as per Einstein theory of relativity, अभी देखो आइंस्टाइन की जो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी था उसका मैं एक फॉर्मूला हमने मेंशन किया था, तो वो फॉर्मूला क्या था, तो वो देखो, देखो E equal to M by C square, equal to M C square, equal to M C, equal to M by C. तो करेक्ट ऑप्शन क्या है, E equal to M C square. तो क्या करो मालूम है, सारे जो फॉर्मूलेज है वो तो आपको डायरेक्ट ही याद रखने पड़ेंगे सब, ओके, या फिर कैसे डिराइव किए वो देखो, ओके, उससे आपको आइडिया मिल जाएगा। उससे क्या हो जाएगा, आपको ये जो एम सी क्यूज है ये सॉल्व करने में बहुत ईजी हो जाएगा, okay. Mass of photon is given by, अभी देखो क्या है, जो फोटॉन का जो मास है उसका भी हमने एक फॉर्मूला देखा था, ओके, तो वो क्या था, ओके, मास ऑफ फोटॉन जो था तो उसका वैल्यू हमने देखा था एच बाई सी लैम्बडा करके देखा था हमने फॉर्मूला, ओके। फर्स्ट तो नहीं आ सकता, सेकंड भी नहीं आ सकता, ओके। मास का हमने कैसे देखा था, पहले स्टार्टिंग में उन्होंने देखा था तो कैसा था, M is equal to E by C से स्क्वायर होगा, ओके। देन ई का वैल्यू लिखा था H nu, H nu by C square. Then अभी न्यू का जो फॉर्मूला है वो क्या था, सी बाई लैम्बडा, तो सी से सी कैंसिल, तो एच बाई सी लैम्बडा हो जाएगा। तो मतलब क्या आएगा, ऑप्शन डी आएगा आंसर। इस तरह से आपको डिराइव करने आया तो भी आप आंसर इजीली लिख सकते हो, okay. M equal to H by C lambda, okay, इस तरह से रहेगा। So this is enough, uh, for today's lecture. I hope you have cleared. Uh, so thank you very much.